जय श्री राम भक्तों। भक्तों, जब जीवन में इतनी मुसीबत आ जाए कि आपका मन और बुद्धि काम करना बंद कर दे, आपको कुछ भी समझ में नहीं आता हो कि ये काम कैसे बनेगा, मैं क्या करूं क्या ना करूं, यानी आप किसी भी तरह से निर्णय नहीं ले पा रहे हो, तब आप इस मंत्र को जरूर बोलें। ये मंत्र बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है। भक्तों, हर इंसान की लाइफ में परेशानी आ ही जाती है और कई बार तो इतनी बड़ी परेशानी आ जाती है कि वो चारों तरफ से उसको रास्ते बंद नजर आते हैं। चाहे आपके धन से संबंधित कोई परेशानी है, चाहे कोई भूत प्रेत बाधा की परेशानी है, चाहे कोई करे कराए की परेशानी है, चाहे आपको कोई मानसिक परेशानी है, चाहे आपके घर में कलह क्लेश, गृह गृह क्लेश रहता है, कोई भी परेशानी हो सकती है। तो आपको ये मंत्र उस समय तो बोलना ही बोलना है और इसको प्रतिदिन भी आप मन के द्वारा सारे दिन काम करते करते भी बोल सकते हैं और इसको 10-15 मिनट सुबह, 10-15 मिनट शाम को, मतलब रात को सोते समय बोलकर सो सकते हैं। तो आपको इसका तुरंत ही चमत्कारी लाभ देखने को मिलता है। वैसे ये मंत्र ऐसा कहा जाता है कि विष्णु भगवान का मंत्र है, परंतु इस मंत्र से आप अपने इष्ट, जो भी आपके इष्ट हैं, वो ये मंत्र सभी के लिए होता है, क्योंकि ये मंत्र इसी तरह का है और ये केवल तीन शब्दों का बहुत ही सरल मंत्र है। इस मंत्र को आप हर अवस्था में मन के द्वारा जप सकते हैं। जितना आपके पास समय है उतना जपें तो आपको इसके आश्चर्यजनक लाभ देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये अपने आप में ही सिद्ध मंत्र है। इसको सिद्ध करने की जरूरत नहीं होती। जो मंत्र सिद्ध होता है वो तुरंत ही फलीभूत होता है, बोलना शुरू करते ही पहली बार में ही असर दिखाता है। तो मंत्र नोट कर लीजिए। मंत्र इस प्रकार है: ओम पुरुषोत्तमाय नमः, ओम पुरुषोत्तमाय नमः। तो ये जब आप मंत्र बोले, मान लो आपके विष्णु इष्ट हैं तो विष्णु का ध्यान करें, मान लो आपके राम इष्ट हैं तो राम का ध्यान करें, ये राम के लिए भी होगा। आप कृष्ण को मानते हैं तो कृष्ण के लिए इस मंत्र को बोले, ये कृष्ण का भी मंत्र है। सभी के पुरुषोत्तमाय का मतलब जो भी आपके इष्ट है उसी के लिए ये मंत्र हो जाएगा। तो आप इस मंत्र को बोलें और अपनी सभी समस्याओं को तुरंत दूर करें। ये मंत्र आपको एक दिन में ही प्रभाव दिखाएगा। आपको आपको कोई समझ में नहीं आता तो इस मंत्र को मन में बोलना शुरू कर दो, तो आपके अंदर से कोई उस समस्या का हल निकल के अवश्य ही आएगा, क्योंकि प्रभु की कृपा होते ही आपके सारे कार्य स्वतः ही बनने लग जाते हैं। बाकी भक्तों, इस मंत्र के ऊपर पूरी श्रद्धा, सच्चा विश्वास होना चाहिए और सच्चे हृदय से इसे बोलना है। अपने मतलब पूरी तरह से भगवान की शरण चले जाएं आप। फिर इस मंत्र को बोले तो फिर देखें इसका चमत्कार। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।